आज हमारा आर्टिकल है साइटो स्केलेटन अब साइटो का मतलब सैल होते है सैल और स्केलेटन यह ताफ कवरिंग को कहा जाता है तो साइटो स्केलेटन सैल का धांच्या अब यह जो साइटो स्केलेटन है यह एक थ्री डाइमेंशनल थ्री डाइमेंशनल वेब लाइक स्ट्रक्चर है वेब लाइक स्ट्रक्चर जैनी मकडी के जारे की तरह का वेब लाइक मकडी के जारे की तरह का एक स्ट्रक्चर है जारे की तरह का है वेब लाइक स्ट्रक्चर को फिल कर देता है साइटो प्राव को खेल कर देगा विजिल विच विजिल विच विजिल विजिल ओनरी अर अंबेड़िट और जिसमें बहुत सी और अगनेलीज मजूद होगी जैसे साइटो प्रामर राइबो सोम अंडो प्रामर क्रैटिकूल अंगाल्जी बाडि़ ने तो जे उसमें ध्रस्टी होती है ठी डाइमेंशन जैसके ठी डाइमेंशन्स हो जैसके ठी डाइमेंशनल कहा जाता है तो एक जैसे वेबला एक स्ट्रक्शर है जो कि साइटो प्राम को फिर कर देगा और जिसमें जो और गनेलीज हैं वो अंबेड़िट होती है तो इसको साइटो स्कारिटल फैबरिक का नाम भी दिया जाता है साइटो स्कारिटल फैबरिक्स इसका नाम भी दिया जाता है फैबरिक रेशे को कहा जाता है तो साइटो स्कारिटल फैबरिक जो कि साइटो प्राम के अंदर मवजूद होगा जो कुछ सेल को स्पोर्ट को वाइड करेगा अब ये जो साइटो स्कारिटल फैबरिक इसकी आगे फिर त्री टाइप्स है एक जो इसको माइक्रो टब्यूर कहा जाता है माइक्रो टब्यूर और एक जो है उसको माइक्रो फिलामेंट कहा जाता है माइक्रो फिलामेंट और तीसरा जो है उसको इंटर्मीडियेट इंटर्मीडियेट filaments कहा जाता है तो साइटोस्केल्टन में जो प्रोटीन्स मज़ूद होती है प्रोटीन्स प्रेजन्ट इन साइटोस्केल्टन प्रोटीन्स मज़ूद होती है उसमें एग व्योस्को क्यूबिन्स का जाता है क्यूबिनन तो साइटोस्केल्टन्स यूबिन्स और तीसरी इसमें उसको ट्रोपोमायोसेन में का जाता है ट्रॉपो मायोसिन ट्रॉपो मायोसिन एंट अदर्स अब ये वो प्रोटीन्स हैं जो मसल में भी मजूद होती हैं आप सो प्रेजन इन मसल्स तो जो हमारे मसल्स में भी मजूद होती हैं जानि इनको साइटो स्कैल्टल फैब्रिक्स का नाम गया जाता है साइटो स्कैल्टल फैब्रिक्स अब जो साइटो स्कैल्टल फैब्रिक्स से उसमें थ्री टाइब्स ये फिलामेंट आ जाती है एक उनको माइक्रो टर्बियूल कहा जाता है एक उसको माइक्रो फिलामेंट कहा जाता है और एक उसको इंटर्मीडियेट फिलामेंट कहा जाता है और इन में यह तीन तरह की प्रोटीन्स पाई जाती है एक टुबरन है, एक एक्टन है, एक ट्रोपो मायोसिन है और ये प्रोटीन्स वो प्रोटीन्स हैं जो मसल में भी मजूद होती है तो अब हम इन फिलामेंट्स को डिटेल के साथ डिसक्स करेंगे तो इसको हम डिटेल के साथ देखेंगे तो सबसे पहले माइक्रो टब्यूद माइक्रो टब्यूद इनको स्टडी करेंगे माइक्रो टब्यूद और ये जो माइक्रो टब्यूद है ये लॉंग अन्ड ब्राइच लॉंग अन्ड ब्राइच स्रेंडर स्रेंडर का मरुख्चिन होते है बरीफ होते है स्ट्रक्चर्ज है स्ट्रक्चर्ज और ये मेड अप आफ टूबलन प्रोटीन ये टूबलन प्रोटीन के बने हुए होते है टूबलन प्रोटीन के बने हुए होते है और इनका जो रोल होगा फॉंक्शन होगा ये हिस्सा लेते हैं असेंबली अद डिस असेंबली और स्पिंडर स्पिंडर अब स्पिंडर एक ऐसा स्ट्रक्शर है जो के सर्ड डिवीजन के दोरान बनते है फार्म डूरिंग सर्ड डिवीजन जो स्पिंडर डिवीजन के दोरान बनते है उसको स्पिंडर कहा जाते है यह पहले भी मैंने आपको प्रायत है कि यह स्पिंडर का स्ट्रक्शर होगा इस स्पिंडर कहा जाते है इसके साथ क्रोमोसों अटैच हो जाते है और अपने अपने पोस की तरह मूड़ करते हैं तो यह जो spindle formation होती है जह tubular protein की वज़ा से होती है कि tubular protein की सब units है वो आपस में मिलती हैं तो उनके मिलने से spindle fibers develop हो जाती है और इस तरह से एक ऐसा structure develop हो जाता है जो दिर्मियां से ठिक होगा और उसके किनारे टेपरिंग होगे यह टेपरिंग होगे दिर्मियां में ठिक होगा है ऐसे structure को spindle कहा जाता है तो spindle formation का बनना, spindle formation का disappear हो जाना यह micro tubular की वज़ा से होगा दूसरे हैस में यह होता है कि जो सिडिया है फ्लैजला चिदिया फ्लैजला और बेसल बोडी बेसल बोडी सेंट्रियोल सेंट्रियोल तो इसकी जो formation है formation यह भी किस की वज़ा से होती है micro tubule की वज़ा से होती है अब सिडिया जे छोटे छोटे cell like structure होती है जैसे जे आपने दिखा होगा कि जो पैरा मीशियम है उसके रिज़ते छोटे cell like structure होती है जिनको सिडिया कहा जाता है फ्लाजिला प्लाजिला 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 प् सेट्रियोल से מльता जलता structure होते है उसका analogous structure होते है जिसको नाम दिया जाता है बेस्ल बोडी तो इसको बेस्ल बोडी कहा जाता है तो उसको बेस्ल बोडी इसका नाम दिया जाएगा अगर दूसरे नमबर पार हमारे पास आ जाते हैं whenever filaments micro माइक्रो फिलामेंट्स अब जो माइक्रो फिलामेंट्स होती हैं यह मौर कि सिलंडर कि सैनंडर होते हैं अब सिलंडर इसका तो मत रोता है थेन बरी और यह जो सिलंडर है इसका मत रोता है जो सिलंडर नवा हो उसके लिए जह हम इस्तिमार करते हैं सिलंडर तो जो बरीक होते हैं सिलंडर होते हैं इनको सिलंडर का नाम दिया जाता है सिलंडर कहा जाएगा और यह जो माइक्रो फिलामेंट्स हैं अटैच अटैच टू इनर Face of Cell Membrane जो Cell Membrane उसकी Inner Face के साथ ये अटाइच होती है Inner Face जैनि अंदर वाला जो उसका पार्ट होता है Cell Membrane का उसके साथ ये लिंक हो जाती है अब इनका जो फंक्शन होते है एक तो Cyclerosis Cyclerosis जैनि ये होता है जिसको Cytopromic Moment कहा जाता है Cytopromic Moment इस Cell के अंदर जो Cytoprom है उसकी Moment होती है जो पहले आपको बताया गया था कि Cytoprom की Moment होती है जिसको Cyclerosis कहा जाता है Cyclerosis कहा जाएगा जैनि सैल के अंदर Cytoprom का Moment शोकाना उसको Cyclerosis कहा जाता है और जो Cyclerosis है वो किस की वज़से होती है माइक्रो फिलामेंट की वज़से होती है क्योंकि माइक्रो फिलामेंट इनमें Acton Protein होती है जै एक्टन प्रोटीन के बने हुए होते है Acton Protein ये कॉंट्रेक्टाईल प्रोटीन है कॉंट्रेक्ट्रेक्टाइज प्रोटीन इसको कहा जाते है जो सुकर सकती है, कुंट्रेक्ट टाइल, प्रोटीन जो होगी इसमें तो जब जे माइक्रो फिलामेंट कुंट्रेक्ट करते हैं तो इनके कुंट्रेक्ट काने की वज़े से साइट अप लास मुवमेंट शोग करेगा जिसको साइक्लोसिस कहा जाता है और इसका एक और फंक्शन है अमीबायर मुवमेंट अमीबायर मुवमेंट यह भी इसका स्टक्चर है, इसका फंक्शन है अमीबायर मुवमेंट, जन्हें अमीबा की मुवमेंट अब अमीबा कैसे मूव करते हैं, इसकी ट्रे तो आगे आएगी कि अमीबा कैसे हरकत करेगा, कैसे उसकी मुवमेंट होती है, तो अगदर चैप्टर में इसको हम डेटेल के साथ डिस्क्स करेंगे, कि अमीबाइड मुवमेंट कैसे होती है, तो जे माइक्रो फिलामेंट, और उसके बाद आए थे इंटर बीडियेट फिलामेंट, हाँ, इनक Sabrina का आप कादि के जो ढायमिटर होता है इनका डायमिटर जो है माइक्रो टिभियोंका डायमीटर छेकल जेसे 25 नानोमिटर होssa और जब की जो इसका जो डायमिटर है नानोमिटर सब्सकाइब जरे समय चावा स्शित धर用 डायमिटर तो इसका जो डाइमीटर है 20 to 25 नानोमीटर होगा जब कि इसका डाइमीटर जब है जिस सेर्वन नानोमीटर होगा यह सुप्र में है यह रेकज वह रेकर पारुकोड नियोग में के तवर करें में कविता Hun फिलमेंट यह तीसा हैं इंटरमीडियर फिलमेंट इंटरमीडियर फिलमेंट जैनी इनके जो डायमीटर है यह एक्टन और प्यूबलन के दम्यान होते हैं डायमीटर बिद्मिन माइक्रो टर्बियूल और माइक्रो फिलमेंट माइक्रो फिलमेंट तो जैसका डायमीटर होगा तक्रीबंद तैन नैनोमेटर और यह जो इंटरमीडियर फिलमेंट होते हैं इंटरमीडियर फिलमेंट इनके जो एहम रोल है वो है तो मेंटें अचेशेव और मेंटेन सेल शेव तो उसे सेल शेव को मेंटेन लगती हैं और उसके साथ साथ इनके एक और फंक्शन होगा इंटिग्रेशन ओफ इंटिग्रेशन ओफ सेलुलर कमपार्टमेंट्स सेलुलर कमपार्टमेंट्स तो यह सेलुलर कमपार्टमेंट्स उनके दरमयान यह राप्ते का भी काम करेगा तो सेलुलर कमपार्टमेंट्स उनके दरमयान यह राप्ते का भी काम करता है यह उनको आपस में यह कुनेक्शन करेगा उनके दरमयान तो जह intermediate filament के function है कि intermediate filament क्या होती है तो दोबारा brief सा मैं explain कर देता हूं दोबारा कि луч अधायता तो साइ्टो और सकेलटन सकेलटन जिए है धांचे को कहा जाते है जैसे हमारा जो धांचा है यह बॉन्स पर मुश्तमिल है और जिसकी वैसे हमारी एक शेप है क्योंकि वो जो धंचा है हमारे बाड़ी को स्पोर्ड पोएर करते है इसी तरह सेसेल के अंदर एक धंचा मजूद है जिसको साइटोस्केलटर नहाँ जाते है और वो फाइबर्स पर मुष्मिल होगा जिसको साइटोस-क्रेटर-फाइबरिक का नाम गया जाता है और उसके त्री टाइब्स है, माइक्रो टब्यून हैं, माइक्रो फिलमेंट हैं, इंटरमीडियर्ट हैं तीनों को आपने, सेपरिट जो हैं एकस्प्रेइन करने हैं उसके साथ साथ उनके function लिख देने हैं क्योंकि बोक्त में इनके function अलहदा दिखे गए हैं और इनका structure बाद में बताया गया है लिएकर आप उनको combine करके लिखना है तो micro filament, micro tubule जैसे मैंने बताया कि जो micro tubule होते हैं जैसे long होते हैं, unbrine होते हैं cylinder जैसे बरीक होते हैं structures हैं जो tubulin protein के बनते हैं और इनका main काम, sydia formation, phryla की formation, sentryol की formation है basal bodies की formation उसमें इसा देते हैं और जो spindle formation है, उसका बनना, उसका तूटना during cell division ये भी micro tubule की मदद से होगा जबके micro filament, उनका diameter 7 nanometer होते है और उनका main function है, वो है, cyclosis जैसे cell के अंदर, जो cytoplasm की moment होती है उसकी वैसे होती है और amoeba, उसकी जो moment है, वो भी micro filament की वैसे होगी तीसरे नमबर पर, intermediate filament, उनको study किया गया तो intermediate filament ये दोनों के दरमयान इनका diameter होता है micro tubule और micro filament के दरमयान होता है तो इनका diameter तक ये 10 nanometer के तीज होगा तो इनका जो, इनमें जो protein पाई जाती हैं इसमें actin भी होगी इसमें जो दूसरी आपने पढ़ी, tubulin भी होगी actin और tubulin actin and tubulin तो ये भी होती है, इसकर आप दूसरी protein भी होती है actin and tubulin में इसमें protein मज़ूद होती है actin and tubulin अब इनका जो function है, वो क्या है कि सेल की shape को maintain रखना और दूसरा इसका function है integration of cellular compartments कि सेल के जो मुशन compartments हैं ये उनको आपस में connect करेगा उनका आपस में ये link produce करेगा, develop करेगा तो ये साइटो, स्केरिटर तो अगला जो हमारा article इन्शाला हैंदा होगा वो mito-pallia होगा अलाहाफ़